पड़ा देखा अभी आपसे बात हो रही है क्या हुआ था थोड़ा बताएं आप और किस तरह से आप पर गोलियां बरसाई गई और कैसे आप निकल कि आए वहां से करें आप स्पर्श्व करों में जाने के लिए एक वाग्जानला स्टेशन है जहां से सारी ठेंड मुव होती है ह्यर्सिटी के लिए वहां से ट्रेंड लिने के लिए गया मैंने से चार बार किया क्या कि एक हम प्राइवेट कश्री है किम करते हैं के रेट बहुत हाई थे अगर इंडियन करेंसी में देखा जाए था नॉर्मल डेज में वह तीन-चारहजार में हो जाता है पांच हजार हार्ली बट उस दिन हमसे डिमांड करी गई चारहजार डॉलर तीन हजार डॉलर तो लास्ट में मैंने एक हजार डॉलर में डील फाइन है क्योंकि उन्हें ने कहा कि आप आज की जिए का कल ट्रैवलिंग करिए का वह ज्यादा बेटर है रात को सिक्यूर्टी के का रहे हैं हमने का ओके दन हम वापिस अपनी सिटी में आ रहे थे तो कीव सीटी के अंदर ही मेरे उपर जैसी हम स्कैम में बैठा होता है में लेफ्टेंट साइड में मेरी आखों के सामने एक गोली रैड कलर की वुलेट से एक दम चीट वी शीशा क्रॉस करके निखली उसके बाद हम सब होपलस होगे गाड़ी के अंदर नीचे बैट गए नीचे बैटने के बाद सर फारिंग दबागे हुई तीन-चार बंदे लेग जैसे सामने से मतब जमीन पे और तीन-चार बंदे ऊपर बिल्डिंग से फारिंग कर रहे थे कंटीनू एक है 47 सी उनके बाद उसके बाद हमने सर स्लोली ज़रों डोर्स ओपन करे मैंने खुद क करके जमीन पर लेट गया फुट पाथ का साहरा लेगे देन उसके बाद सर दो बुलेट मेरी एक घुटने में लगी थी कि लेट है इड्साइट के एक गोली मेरे दूसरे लाट को चीथी निकल गी थी और एक गोली सर मेरे इस हाथ से एंटर करते थी तो मेरे को सिर्फ इतना दिखता था कि हलका हलका रोशनी ठंडी हवागों की उसक्ष टेम्पिरिचर डॉक्टर्स ने में को बताया कि माइनस तू था मेरा ब्लेड में बहुत निकल था उसलोग आप अराम करके बहु सकते हैं कोई दिखते हैं दो तारीक रात को दस बजे में को भूश आई थी कि डॉक्टर्स ने मेरे को सारा एक्स्प्लेंग किया कि सारा आपको गोली लगी थी वहां से हमने आपको रिसीफ किया तीन-चार घंटे आप लड़क पे बढ़े रहे थे आपको बलड निकल चुगा गाए इनना ने मेरे को बुलिट थी जो चेस्ट के अंदे वो इंदों में निकाल दी है पेन है सर बॉड़ी में मेरी जोंसी लेफ्ट लग है उसमें से भी बुलिट निकाल दी गई है एंड उसको प्लास्टर कर दिये गए बिल्कुल सर पहले से मतलब यह लगा लीजिए कि मच बैटर है से आप कहां के रहने वाले हैं और आप भी आपका टच में आया आपकी फैमिली अब बिल्कुल सर मैं इंडिया डैली का रहने वाता हूं चातरपूर एक्स्टेंशन जहां मैं रहता हूं और दो तारिक के वाजब में को होश आया और सबसे पहले कॉल मैंने अपनी मागोई किये थी उसने जैसी मेरी वाद सुनी सर आप समझ सकते हैं पादर वांग डैड सबसे में बात होई सिस्टर से बात हुई उनको अच्छा फील हुआ मेरे को भी मुझ बैटर फील हुआ नई जिंदगी है तो में इस सिरफ यही गुजारिश थी फिर मैंने इन नई जिंदगी है मैं इंडिया जाना जाता हूं प्र फैमिली के साथ पह भूषिश करीब, बात करनी च्रण करीज तो सार वो पहले लगो पहले ही हहां से Mood capability हो चुके हैं, यहां से पहले ही लवीव जा चुके है यहां से पहले लगी जा चुकë है त्या देली मैंने है करेंगे, करींगे, अभी तक करेंगे और करने में बत फरक होता था अभी है अभी तक क्या नहीं है बस उसके बाद उन्होंने मेरे को अभी तक सर कोई ऐसा कुछ नहीं है कि सब्सक्राइब सब्सक्राइब अगर सब्सक्राइब यहां पर आई की स्पेशलिस्ट वे तो इसमें पहले हमें यहां की लॉक्टिकेशन करने पड़ती है तो मैं लेंग्विज में था फर्स्ट अब यहां पर यहां पर यहां पर का नाम है की की क्लीनिकल होस्पिटल और यही गुजारिश करना चाहूंगा सब्सक्राइब के तुरू के गुजार्मेंट को गुजारिश की जाए कि सर अभी अगर नई जिंदगी मिली है तो मैं इसको जीना चाहता हूं क्योंकि सर मरने के बाद चार्टर बेजो चाहे सर कुछ भी बेजो वह कोई मैटर नहीं नहीं आप फिकर मत करें आप ठीक हो जाए अब आपकी ज